हेलो friend, welcome back to my channel. तो फ्रेंड, आज जो मैं ये स्नैक्स बनाने जा रही हूँ, ये आप व्रत में भी खा सकते हैं या ऐसे भी शाम के टाइम चाय के साथ खा सकते हैं या बच्चों को भी आप लंच बॉक्स में दे सकते हैं। बहुत ही चटपटा और बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही टेस्टी है आज का स्नैक्स बनने वाली है फ्रेंड। और ये स्नैक्स नहीं, ये पेट भर के आप खा सकते हैं। ऐसे तो आज सावन की दूसरा सोमवारी है, तो मैं पहला सोमवारी में जो भी बनाई थी आप लोग के साथ शेयर किया था, और आज सेकेंड सोमवारी है तो उसमें जो मैं आज बना रही हूँ वो भी आज मैं आपको शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं आलू कुछ ले ली थी फ्रेंड, तो आलू को मैं पहले छील ली थी। आप अपने हिसाब से जितना बनाना है उस हिसाब से, फैमिली के हिसाब से ले ले। उसके बाद मैं दो टुकड़ों में यहाँ पर कटिंग कर ली हूँ। अब हमें क्या करना है, इसको ना फ्रेंच फ्राइज के शेप में कट करना है। तो मेरे पास ये मशीन थी तो मैं उसी से कट करने वाली हूँ। इसमें मैं दो लगा दी हूँ क्योंकि इसमें दो ही आ रहा है। इस तरह से प्रेस करूँगी और ये अपने आप शेप में फ्रेंच फ्राइज के कट जाएगा। ये नाइफ से भी बहुत आसानी से कट जाती है फ्रेंड, लेकिन मेरे पास था तो मैं इसी से कटिंग कर ले रही हूँ। इसमें काफ़ी सारे अलग अलग कटर आता है, बारीक सब्जी वगैरह भी कटिंग करना रहता है तो उसके लिए अलग से आती है। तो यहाँ पर देखिए इसी तरह से मैं सारा लगा लगा करके कटिंग कर लेती हूँ। और आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो मेरा इतना नहीं ख़राब रहती, आप लोग लाइक नहीं करते हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक किया कीजिए। लाइक करने में बहुत कंजूसी करते हैं फ्रेंड। आपकी एक लाइक से मुझे काफ़ी खुशी मिलती है और आपके लाइक करने में ना एक सेकेंड भी नहीं लगती है, लाइक बिल्कुल फ्री है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए। तो यहाँ पर देखिए सारा मैं कटिंग कर ली हूँ और ये बहुत ही आसानी से कटिंग हो गई है। अब इसको एक बार फिर से हम धो लेंगे और धोने के बाद यहाँ पर एक मैं बर्तन में पहले से ही पानी रख दी थी बॉईल होने के लिए। और ये आप ना अगर व्रत वाला नमक खाते हैं इस टाइम में तो व्रत वाला नमक बॉईल करते टाइम थोड़ा सा डाल दीजिएगा इसमें। हम लोग नहीं खाते हैं व्रत वाला नमक ये सावन के सोमवारी में या शिवरात्रि में तो हम लोग नहीं डालते हैं, तो मैं नहीं डाली यहाँ पर। आप इसमें ये डाल सकते हैं या ऐसे भी कोई स्नैक्स में बनाना चाहते हैं तो आप नमक कोई सा भी डाल सकते हैं। तो मैं दोनों तरीका आपको बता देती हूँ। बस थोड़ा सा इसको हमें ब्लांच करना है, ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो ये गल जाएगी तो फिर टूटने लगती है, अपनी शेप में नहीं रहेगी। अब हम इसको सारा निकाल लेते हैं। बस मैं इसको दो से तीन मिनट के लिए बॉईल किया, उसके बाद मैं निकाल लिया। निकालने के बाद इसको हमें ठंडा कर लेनी है। जब तक हमारा आलू ठंडा हो रहा है तब तक हम यहाँ पर साबूदाना को क्या कर रहे हैं, यहाँ पर मैं हल्का सा मॉइस्चर निकाल रही हूँ। साबूदाना को ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है, बस हल्का सा मॉइस्चर निकालना है ताकि इसका मॉइस्चर निकल जाए तो ये पीसने में बहुत अच्छा सा फाइन पाउडर बन जाए। तो इसको हल्का सा मैं मॉइस्चर निकाल ली हूँ ड्राई रोस्ट करके और ठंडा कर ली हूँ। ठंडा करने के बाद यहाँ पर मैं मिक्सी जार में डाल दे रही हूँ और इसको डाल करके ना मैं अब इसको पीस लेती हूँ।
तो यहाँ पर देखिए मैं पीस ली हूँ। आप इसके जगह पर ऐसे इन दिनों में बना रहे हैं, व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें चावल के आटा भी डाल सकते हैं, लेकिन ये साबूदाना से भी काफ़ी क्रिस्पी लगता है। आप एक बार साबूदाना का बना करके देखिए, काफ़ी अच्छा लगेगा। थोड़ा सा मैं यहाँ पर काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ, आप चाहें तो मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। अब मैं दूसरी प्लेट में थोड़ा सा स्पेस वाला मैं निकाल ली हूँ और इसको हम इस तरह से हवा करेंगे ताकि एक्स्ट्रा जो भी इसका साबूदाना का आटा होगा वो निकल जाएगा, नहीं तो हम तेल में डालेंगे फ्राई करते टाइम तो पूरा तेल हमारा ख़राब हो जाएगा। तो इसलिए मैं इसको निकाल ले रही हूँ। आप चाहें तो बड़ा वाला जो छन्नी आता है उससे छान सकते हैं। मैं यहाँ पर इसी तरह से निकाल ले रही हूँ सारा। अब मैं यहाँ पर एक कढ़ाई में घी बैठाई हूँ। आप रिफाइंड ऑयल खाते हैं तो रिफाइंड ऑयल में भी बना सकते हैं। और इसमें हमें डाल देना है इसको। घी में ही फ्राई करिएगा फ्रेंड, क्योंकि व्रत वाला है तो घी में ही फ्राई करके खाया जाता है। नहीं तो आप रिफाइंड ऑयल खाते हैं तो वो भी अच्छा है, तो उससे भी आप बना सकते हैं। हम लोग घी ही खाते हैं तो मैं घी में यहाँ पर फ्राई कर रही हूँ। और इसको थोड़ा सा आपको फ्लेम को ना स्टार्टिंग में लो ही रखना है तो बहुत क्रिस्पी बनेगा। और बाद में चाहे तो थोड़ा फ्लेम को हाई कर सकते हैं, लेकिन स्टार्टिंग में आप इसको लो रखिएगा, बहुत क्रिस्पी बनेगा, अंदर तक क्रिस्पी बन जाएगा। और जब मैं ये फ्राई कर रही थी फ्रेंड, जिस टाइम मैं आटा डाली थी ना साबूदाना का, उस टाइम आप थोड़ा सा फ्राई करने से पहले आटा के साथ में थोड़ा सा इसमें पुदीना और धनिया पत्ता का जो चटनी होती है वो डाल दीजिए और डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। उसके बाद आप तेल में इसको फ्राई कीजिए, उससे काफ़ी फ्लेवर अच्छा आता है, बहुत टेस्टी, उससे टेस्ट बढ़ जाता है। बट मैं ऐसे व्रत में नहीं खाती हूँ धनिया पुदीना, तो मैं नहीं डाली हूँ। आप इसमें फ्राई करने से पहले थोड़ा सा धनिया पुदीना का चटनी डाल करके इसको मिक्स करके इसमें तेल में फ्राई कीजिएगा तो काफ़ी टेस्टी लगता है। तो मैं एक बैच के फ्राई कर ली हूँ और बाकी मैं इसी तरह से जो बचा हुआ है उसको भी फ्राई कर ली हूँ। यहाँ पर देखिए, एक मैं मिर्च यहाँ पर फ्राई करके डाल दी हूँ। ये काफ़ी टेस्टी बनता है फ्रेंड, काफ़ी टेस्टी लगती।